तो दोस्तो आपको तो पता ही होगा हाल ही में लॉंच किया गया आइफोन X उसमें जो एक फेस आईडी करके फीचर है वो काफी कूल और अमेजिंग फीचर है तो फीचर आप अगर अपने किसी भी Android फोन पर यूज़ करना चाहते हो तो इस वीडियो का आगर तक देखते रहिए और हाँ दोस्तो एक जो फीचर है आपके किसी भी Android फोन पर वर्क करेगा इवेन आपके Redmi Note 4 पर भी तो यह काफी अच्छी बात है तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो दोस्तो आपको तो पता है होगा एव जो फीचर है अपने Android पर पहले से ही है है लेकिन उतना सिक्ष्ट या फास नहीं है आईफन एक्स की तरह क्यूंकि आईफन एक्स में ओ अलगी हाड़ुएर के साथ काम करता है उसके लिए आफ़ आइफोन एकस में अलग से हाड़वर मिल जाता है और हो 3D structure में यह 3D अप्लिकेशन को बीट करने के लिए बोलेगा तो जैसे आप पास्वड अपने एप्लीकेशन में इंटर हो जाएंगे तो जैसे इंटर हो जाएंगे यहापर आपको रिमैंड में लेटर में टैप करना है और उपर आपको यहां कर आएगा स्क्रीन लॉक उससे आपको एक बाट कर देना है तो आपको आपको बता देता हूं तो आपको अगर फोन में पहले से कोई एप लोग या पाटिकुलर थर्ड पाटी कोई एप्लिकेशन यूज कर रहे है अपने मोबाल को लॉक करने के लिए तो उसको आप डिजेबल कर दीजे आप कर दीजे वरना क्या होगा आपको डबल डबल लॉक हो जाएगा और आपको बहुत ज्यादा जंजट हो जाएगा और उस एपको आप आसानी से यूज नहीं कर पाएंगे आपको काफी बोरिंग लगेगा तो उस सभी को आप पहले अपकर लीजे ओप करने के बाद फिर से इस एप्लिकेशन पे आ जाइए आने के बाद आपको यहाप पर आएगा एक फेस का ऑप्टिन यहाप अपर देख सकते हैं वहासे तरहें ऑपना फेस रिजिस्टेर कर सकते हैं तो यहाप आपको आएगा डाउन्लोड इंड डाउन होगा जो कि काफी सोटा से बास फायले तुरहनी मोदें भषान होद था ङाप कर ना होगा i Nova PiSata जैसे आप अने मलना परल पर तैब करते है तो आपका कैमरा ओपन हो जाएगा और यहां पर अपना जो है आप रेजिस्टर कर सकते स्कैन कर सकते तो मैं मेरा सला देता हूं कि आप क्या करिए अपना जो फेस है ओ तीन फेस को यहां से सेफ कर सकते तो आपको तीनों फेस ही सेफ करिए और तीनों में अलग-अलग कहीं पर इसमाहिल करके कहीं पर आपना जो नॉर्मल वाला फेस कर सकल है उसको बनाकर स्कैन करिए तो उससे क्या होगा आपको काफी फाइदा होगा और काफी आसानी सानलोक हो जाएगा और उपर आपको आएगा लाइबनेस डिटेक्शन इसको अगर ओन करते हैं दोस्तों तो आपका जो सीकुरिटी है फेस का ओव काफी ज्यादा अगर कोई भी एप्लिकेशन को लॉग करना चाहते है तो आपर आपको टैप कर यह जैसे टैप करेंगे तो यहां पर आपको पर्मिशन मांगेगा तो आप यहां पर पर्मिशन एकसेस कर दीजे और बस आपको हो जाएगा तो जैसे आप अपने फेस्वूक या किसी भी आपको कुछ भी दिखाए नहीं देगा तो आपको सिंप्ली एक बार ओपन करना है तो जैसे ओपन हो जाया तो फिर से आपको उस एप्लिकेशन में आना है बापस आना है तो जैसे यह आएंगे तो उसी बग्त आपको यहां पर फेस्वूक को लॉग किया था भी और मैंने ओपन करके फिर से बैख करके इस एक अप्लिकेशन में आया तो यहाँ पर आपको फेस इडी का उफ्शन मिल गया तो उसको आप जैसे टेप करके ओपन कर लेंगे तो आपका कम हो गया आप आप आपाशानी से आप फेस्वूक को आपने फेस की मदलद से एंड़ा कर पाए भी फास्ट भी है तो आप अगर इसको लेफ्ट या राइट रोटेट नहीं करना चाहते हैं तुरंते अनलोग करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको उस जो एप लिए सेटिंग है उसको आप करना होगा लाइवनेस डिटेक्शन यहापर आपको फेस लॉक पर जाकर ऊपर सेटिंग वाला बटन है उसमें टैप करके इसको आपकर सिंप्ली आपकर दीजिए तो आपको जो लॉक है तुरंत है अनलोग हो जाएगा लेकिन थोरा से लेस सीक्योर हो जाएगा तो आप जो पसंद है उससे कर लिजिएगा तो यहाप आप देख सेते हैं मैंने यहापर कर देख तो तुरंति अनलोग हो जा रहा है तो अब अगर यह मत्स होची है कि मैंने उसको आफ कर दिया तो किसी भी फेस के साथ और अनलोग हो जाएगा एज एप्लिकेशन ने मतलब यूही में 4.5 रेटिंग के साथ नहीं आता है दोस्ते काफी अच्छा एप्लिकेशन है इसलिए आपने 4.5 रेटिंग के साथ प्लिकेशन पर आता है और अगर चाहते है पैहरे यूज़ करना पैंटर की तरह भी यूज़् कर सकते है लोग स्क्रिम कर अपने फेस डीबी लगा सकते है यह दोसते हैं सब्सक्राइब और आपको दूसरे मतलब अलग से फिंगर्प्रिंट रेजिस्ट करने की कोई जरुवत नहीं दोस्तों आपको इस एप्लिकेशन की मतलब अपने फिंगर्प्रिंट को यूज कर पाएंगे तो काफी अच्छा application है इसको जरू से try करिएगा और अपने friends को prank करिएगा दोस्तो मेरे कोई यहाँ से कोई भी paid promotion नहीं मिला है दोस्तो आप अगर सोच रहे हैं कि paid promotion मिला है तो इतनी तारीफ कर रहा है application के लिए तो मैं बिल्कुल भी नहीं कर रहा हूं दोस्तो कोई भी paid promotion नहीं है application है ही इतना अच्छा तो इसलिए में इस application के बारे में इतना बोल रहा हूं यह थे आज के लिए face id log जो कि आप यूज कर सकते हो आपने किसी भी android phone पर I hope आपको यह काफी पसंद आया होगा क्यूंकि यह app है ही इतनी cool और amazing तो दोस्तो आपको अगर यह video पसंद आता है और interesting लगा है तो इस video को जरू से like करना शेयर करना अपने android वाले friends के साथ और हमा होगा हमारा जो brand new video से वह सबसे पहले आप लोग देख पाएंगे तो thanks for watching guys मैं में तो आप सब लोगों से ऐसे और एक इंट्रेस्टिंग वीडियो पर तब तक के लिए टाटा बाए बाए